नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका pathfinder study point में। तो UPSSSC का मॉडल पेपर सिक्स आज हम देखेंगे, जिसमें साइंस और जीके के 75 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, फैक्ट्स जो है, जो एग्ज़ाम के लिए बहुत उपयोगी हैं, इसको देखेंगे। तो दोस्तों, आज का जो मॉडल पेपर है जीके का, ये कन्वेंशनल जीके और या जिसको आप लोग स्टैटिक जीके भी कहते हैं, उस पर ज़्यादा बेस्ड है, क्योंकि क्वेश्चन तो उस पोर्शन से भी आते हैं, तो आपको थोड़ा इजी लगेगा और ऐसे फैक्ट्स होंगे जो लगता है कि आपको आते हों लेकिन कभी-कभी गलती गलत कराते हैं आप लोग एग्ज़ाम में, तो इन फैक्ट्स पे भी ध्यान देना ज़रूरी है। तो चलिए आज का स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम उत्तर प्रदेश विशेष से जो है क्वेश्चंस लेते हैं। इसमें देखते हैं खनिज और उनके प्राप्ति क्षेत्र कौन-कौन से हैं। चूना पत्थर मिर्जापुर और सोनभद्र क्षेत्रों से प्राप्त होता है। कोयला उत्तर प्रदेश में केवल एक ही स्थान है, सिंगरौली बेसिन, जो सोनभद्र में स्थित है, वहाँ से निकाला जाता है। पायराइट, फायर क्ले, बेराइट्स और संगमरमर, ये सारे खनिज जो है मिर्जापुर और सोनभद्र दोनों स्थानों से निकाले जाते हैं। इसके अलावा हीरा जो है बहुत कम मात्रा में मिर्जापुर और बांदा में जो है, जो नदी की रेत में वहाँ से प्राप्त होता है। ग्रेफाइट्स में हमीरपुर, ग्रेफाइट हमीरपुर से, यूरेनियम ललितपुर से एकमात्र क्षेत्र है यूरेनियम का। तांबा केवल सोनराई क्षेत्र ललितपुर में प्राप्त होता है और सेलखड़ी जो है झांसी और हमीरपुर, सेलखड़ी को हम टाल्क भी कहते हैं इंग्लिश में, तो ये झांसी और हमीरपुर से प्राप्त होता है। उत्तर प्रदेश की कुछ वन से संबंधित योजनाएँ हैं और वो कब प्रारंभ हुई थी उसका सुमेलन करते हैं। द्वितीय वन नीति उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ अट्ठानवे में लागू हुई थी, जिसके अंतर्गत राष्ट्रीय वन नीति का अनुसरण करते हुए 33% भूभाग पर वन होना अनिवार्य है, ये जो है कॉन्सेप्ट लागू किया गया था। सामाजिक वन की योजना 1979-80 में यूपी में प्रारंभ हुई थी। इसके अलावा ऑपरेशन ग्रीन योजना 1 जुलाई 2001 से प्रारंभ हुई थी। वृक्ष बंधु पुरस्कार योजना 2007-8 में प्रारंभ हुई थी। उत्तर प्रदेश वानिकी परियोजना, ये परियोजना है यानी प्रोजेक्ट, ये उन्नीस सौ अट्ठानवे में लॉन्च हुआ था। तो ये सब क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं सभी एग्जाम्स में। फिर आगे देखते हैं उत्तर प्रदेश जल विद्युत परियोजनाएं उत्तर प्रदेश की और उनकी स्थिति कहाँ है। तो रिहंद जल विद्युत परियोजना रिहंद नदी पर स्थित है, ये पिपरी नामक प्लेस सोनभद्र में है, वहाँ पर स्थित है। ओबरा परियोजना ये भी रिहंद नदी पर ही स्थित है, ये ओबरा नामक स्थान है सोनभद्र में, वहाँ पर स्थित है। माता टीला ये बेतवा नदी पर है और झांसी डिस्ट्रिक्ट में है। परीक्षा बेतवा नदी पर स्थित है और झांसी डिस्ट्रिक्ट में है।
शारदा जल विद्युत परियोजना शारदा नदी पर स्थित है, बनवासा पीलीभीत में है ये। राजघाट बांध जल विद्युत परियोजना बेतवा नदी पर ही स्थित है और ललितपुर डिस्ट्रिक्ट में ये स्थापित है। उत्तर प्रदेश के कुछ सांस्कृतिक संस्थान और उनके स्थापना वर्षों का सुमेलन करते हैं। हिंदुस्तानी एकेडमी जो कि जिसका मुख्यालय इलाहाबाद में है, ये 1927 में इसकी स्थापना हुई थी। उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी इसकी स्थापना लखनऊ में 1972 में हुई थी। उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान ये भी लखनऊ में स्थित है, 1976 में इसकी स्थापना हुई थी। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान 1976 में स्थापित हुआ था और उत्तर प्रदेश भाषा संस्थान ये सब भी लखनऊ में ही है और ये उन्नीस सौ चौरानवे में स्थापित हुआ था। फिर कुछ सुमेलन करते हैं, आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूरे हो जाएं इसलिए मैंने इसको सुमेलन के फॉर्म में जो है डाला है। तो देखते हैं सेंट थॉमस चर्च ये कहाँ पर है? केरला में स्थित है और ये भारत का सबसे पुराना चर्च है। कामाख्या देवी मंदिर बहुत ही फेमस है, असम में है। चपचार कूट त्योहार ये मनाया जाता है मिजोरम में। लोसार त्योहार ये, ये सिक्किम का त्योहार है। और गुग्गा नवमी सर पूजा उत्सव ये हरियाणा राज्य का एक त्योहार या उत्सव है। फिर फ्लेमिंगो महोत्सव जो वर्ल्ड फेमस होता है, इसमें जो है विश्व के बहुत सारे देशों से पर्यटक आते हैं इसको देखने के लिए, ये आंध्र प्रदेश में मनाया जाता है। विश्व प्रसिद्ध पेंटिंग द लास्ट जजमेंट जो ईसाई धर्म से रिलेटेड है, ये माइकल एंजिलो द्वारा बनाई गई थी। राग कामेश्वरी की रचना पंडित रविशंकर ने की थी, ये इनके द्वारा खोजी गई जो है स्पेशल विधा थी। र-, रामनाथ स्वामी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु में। हार्नबिल फेस्टिवल ये भी काफ़ी फेमस है, ये नागालैंड में मनाया जाता है। फिर मत्तनचेरी पैलेस ये कहाँ पर स्थित है? कोची केरला में स्थित है। झूलतो, झूलती मीनारों वाली मस्जिद जिसको सीदी बसीर मस्जिद के नाम से भी जानते हैं, ये कहाँ पर है? अहमदाबाद में है। जैमिनी राय किस जो है चीज़ से संबंधित हैं? ये एक चित्रकार हैं। राजा रवि वर्मा ये भी चित्रकला से ही संबंधित थे। संयुक्ता पाणिग्रही ये ओडिसी नृत्यांगना है, यानी ओडिसी नृत्य से संबंधित हैं। फिर आगे देखते हैं गणगौर उत्सव, ये राजस्थान का एक उत्सव है। अंजोली एला मेनन ये चित्रकारी से संबंधित हैं। उमा शर्मा कथक से संबंधित हैं। गौरी शंकर देवीलाल ये भी एक कथक कलाकार हैं। यहूदी मेनुहिन और एन राजम ये भी, ये दोनों जो है वायलिन वादन यानी वायलिन से संबंधित हैं। अब कुछ पुस्तकें देखते हैं जो नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर जो है बहुत फेमस रही हैं।
The Hindu view of life, ये डॉक्टर एस राधाकृष्णन द्वारा रचित पुस्तक है। रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया, जिस प्रकार डिस्कवरी ऑफ इंडिया जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू की पुस्तक है, तो उसी टाइटल से रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया ये मेघनाथ देसाई द्वारा रचित जो है पुस्तक है। God of small things Arundhati Roy की पुस्तक है, जिसपे इनको जो है मैन बुकर प्राइज मिला था। The ministry of utmost happiness, ये भी बहुत चर्चित पुस्तक है अरुंधति राय की। एन अनअकस्टम्ड अर्थ, ये जो है झुम्पा लाहिड़ी द्वारा लिखी गई बुक है। कुछ और बुक्स देखते हैं। गार्डनर, ये रविन्द्रनाथ टैगोर की बुक है। Number do lie 61 hidden cricket stories, ये आकाश चोपड़ा जो पूर्व भारतीय क्रिकेटर हैं उनके द्वारा लिखी गई बुक है। द साइंस ऑफ भारतनाट्यम, ये सरोजा वैद्यनाथन द्वारा लिखी गई बुक है। No full stop in India, ये मार्क टुली द्वारा लिखी गई बुक है। और मैजिक सीड्स, ये वी एस नायपाल जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है उनके द्वारा लिखी गई पुस्तक है। <clears throat> अब कुछ पौधों के रोग और उनके किस फसलों में होते हैं और उनके कारक क्या होते हैं, तो इसके बारे में देखते हैं। अगेती झुलसा, जिसको अर्ली ब्लाइट कहते हैं, ये जो है आलू का या पोटैटो का रोग है, जिसपे स्मट ऑफ वीट, ये इसको गेहूं का धब्बा भी हिंदी में कहते हैं, ये ऑस्टिलेगो ट्रिटिसाई द्वारा होता है। ये सभी जो है एक प्रकार के फंगस हैं। रेड रॉट जो है ये गन्ने का रोग होता है, जिसको फुल नाम होता है red rot of sugar cane, ये कोलिटोट्राइकम फैलकैटम के द्वारा होता है। टिक्का रोग ये मूंगफली का रोग है और जिसको, जिसका कारक होता है सर्कोस्पोरा परसोनाटा। ये सभी जो है कवक हैं जिनके द्वारा ये सब रोग होते हैं। बीटी सीड यानी बायोलॉजिकली ट्रांसफॉर्म्ड सीड, ये किस पौधे के लिए विकसित किया गया था? कपास यानी कॉटन के लिए। इसको बीटी कॉटन भी कहते हैं। जो इन सीड से उगने वाले पौधे होते हैं उनको बीटी कॉटन या बायोलॉजिकली ट्रांसफॉर्म्ड कॉटन के नाम से भी जानते हैं। रबड़ से जो राल निकाली जाती है उसमें कौन सा रसायन प्रयुक्त होता है? तो उसमें एसीटोन का प्रयोग किया जाता है राल या रेजिन निकालने के लिए। प्रमुख जैव उर्वरक या बायोफर्टिलाइजर्स कौन-कौन से हैं? राइजोबियम, एजेक्टोबैक्टर, नील हरित शैवाल जिसको हम इंग्लिश में green blue, blue green algae कहेंगे, और एजोस्पिरिलम, ये भी जो है एक जो है सब जैव उर्वरक के उदाहरण हैं। लाख का श्रावण करने वाला कीट कौन सा होता है? तो लाख का कीट जो है मादा लैसिफर लक्का जो है इस ये होता है। मृदा में जल तनाव यानी सॉयल वाटर में जो टेंशन होती है वाटर की, इसको नापा जाता है टेंशनोमीटर से। केसर जिसका नाम होता है क्रॉकस सटाइवस, ये इसके केसर के पौधे का जो है बॉटनिकल नेम है क्रॉकस सटाइवस। ये केसर जो है उस पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? तो वो स्टिग्मा या वर्तिकाग्र से प्राप्त होता है, जो कि जो है फ्लावर का जो फीमेल पार्ट होता है उसका ऊपरी हिस्सा वर्तिकाग्र या स्टिग्मा कहलाता है। तो उसी उसी को सुखा कर जो है केसर जो है प्राप्त किया जाता है। रूपांतरित तनों के उदाहरण और उनके कौन कौन से हैं? तो प्रकंद जो है या राइजोम एक प्रकार का रूपांतरित तना होता है, जिसका एग्जाम्पल होता है केला। बल्ब ये प्याज इसका उदाहरण होता है, और कंद जो है ये भी रूपांतरित तने का उदाहरण होता है, जिसको इंग्लिश में ट्यूबर कहते हैं। इसका उदाहरण बेस्ट एग्जाम्पल आलू है। लौंग के पौधे, लौंग का पौधे का जो है वैज्ञानिक नाम क्या है? सीजियम एरोमेटिकम। इसके किस भाग से लौंग प्राप्त की जाती है? तो इसकी जो पुष्प कली होती है, फ्लावर बर्ड होती है, उसको सुखा लिया जाता है, उसी से लौंग प्राप्त की जाती है, जो मसाले के लिए यूज़ होती है। लाइकेन जो है अपने विकास के कारण जो है कई तरह डिवाइड किए जाते हैं, मतलब किस तरह कहाँ पर वो उग रहे हैं उसके आधार पर उनके कुछ विशिष्ट नाम होते हैं, तो वो देखते हैं। चट्टानी सतह पर अगर वो उग रहे हैं तो उनको सैक्सिकोलस लाइकेन्स कहेंगे। अगर वो वृक्षों की शाखाओं पर उग रहे हैं जिसपे मतलब छाल उपस्थित है तो उनको कोर्टिकोलस कहेंगे। अगर वो ज़मीन की सतह या भू सतह पर उतरे हैं तो उनको टेरिकोलस नाम से जानते हैं। और बिना छाल की शाखाओं पर उगने वाले लाइकेन्स को लिग्निकोलस के नाम से जाना जाता है। आईयूसीएन जो जिसका फुल फॉर्म होता है International Union for Conservation of Nature, इसके द्वारा जो संकटग्रस्त जीवों की श्रेणियां बनाई गई हैं उसमें कितने वर्ग आते हैं? उसमें छह वर्ग कुल होते हैं। अपशिष्ट जल से ईंधन के रूप में हाइड्रोजन उत्पन्न करने की पद्धति क्या होती है? उसको अत्यधिक किण्वन हिंदी में कहते हैं और इंग्लिश में डार्क फर्मेंटेशन कहते हैं। इसमें जो वेस्ट वाटर होता है उससे जो है हा, हाइड्रोजन प्राप्त की जाती है, जिस जो ईंधन के रूप में काम आती है। अधिकतम जैव विविधता या बायोडायवर्सिटी वाला क्षेत्र कौन सा होता है? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, जिसको ट्रॉपिकल रीजन भी कहते हैं, ये सबसे ज़्यादा बायोडायवर्सिटी वाला क्षेत्र होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर उच्च तापमान और साल भर उच्च वर्षा होती है, इसलिए यहाँ पर बायोडायवर्सिटी सर्वाधिक होती है। कीट भक्षी पौधे, जो ऐसे पौधे जो कीटों का भक्षण करते हैं, वे किस प्रकार की मिट्टी में उगते हैं? तो वो ऐसी मिट्टी में उगते हैं जिसमें नाइट्रोजन की कमी होती है, और नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए ही वो कीटों का भक्षण करते हैं। इनके जो है कुछ फेमस एग्जाम्पल हैं ड्रोसेरा, नेपेंथीज, जिसको जो है घटपर्णी भी हिंदी में कहते हैं और इंग्लिश में क्या कहते हैं, पिचर प्लांट कहते हैं। और उसके अलावा यूट्रिकुलेरिया। तो ये तीन जो है बहुत फेमस एग्जाम्पल हैं जो पूछे जाते हैं प्रायः। योग्यतम की उत्तरजीविता यानी सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट, ये इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? स्पेंसर्स द्वारा। और इसी टर्मिनोलॉजी का उपयोग यानी योग्यतम की उत्तरजीविता जो टर्म टर्म है इसका उपयोग चार्ल्स डार्विन द्वारा अपनी संकल्पना जिसको प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत या select the natural selection theory में किया गया था चार्ल्स डार्विन द्वारा। एंटीबायोटिक है एक बहुत फेमस स्ट्रेप्टोमाइसिन, जो प्रमुखता वैसे कई रोगों के इलाज में इसका यूज होता है, लेकिन टीबी के इलाज में यानी ट्यूबरक्लोसिस के इलाज में उसका विशेष योगदान होता है। तो इस एंटीबायोटिक की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार जीता था वाक्समैन ने। ट्यूब विद इन ट्यूब, ये शारीरिक संगठन यानी शारीरिक संरचना किस संघ या फाइलम के जीवों की विशेषता है? तो एनिलिडा संघ के जो जीव होते हैं जैसे जोंक और कोच केचुआ, इसका जो उदाहरण है, इनको ट्यूब विद इन ट्यूब कहा जाता है क्योंकि इनका शरीर जो है सिलेंड्रिकल जो है ट्यूब की तरह होता है और एक ट्यूब के अंदर दूसरा ट्यूब जो है मर्ज होता है। इस प्रकार की रचना इनके शरीर की होती है। वाइट लंग डिजीज जिसको श्वेत फुसफुस रोग भी कहते हैं, ये कहाँ पर होती है, किन लोगों को? ऐसे जो है कर्मचारी या ऐसे मजदूर जो कपास उद्योग यानी कॉटन के इंडस्ट्री में काम करते हैं, उनको वाइट लंग डिजीज हो जाती है। हाथी पांव या जिसको हिंदी में स्लीपद भी, मतलब इस, इस शुद्ध हिंदी में स्लीपद भी कहते हैं और इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं, एलिफेंट फुट। तो एलिफेंट फुट रोग किसके कारण होता है? निमेटोड के कारण होता है। और वो निमेटोड कौन सा है? बुचिरेरिया ब्रैंकफेक्टाई। इसके द्वारा जो है हाथी पांव रोग हो जाता है। और इस निमेटोड यानी इसका वाहक कौन होता है? क्यूलेक्स मच्छर जो है इस रोग का वाहक होता है। फिर माइकोप्लाज्मा जिसको सबसे छोटा जीव माना जाता है अभी तक का, इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी? इसकी खोज जो है लुइस पाश्चर द्वारा, लुई पाश्चर द्वारा की गई थी 1843 में। और लुई पाश्चर ने इसको पीपीएलओज टर्म दिया था, जिसका अर्थ होता था प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। क्यों? क्योंकि माइकोप्लाज्मा जो है इसकी खोज हुई थी निमोनिया के जो है कारक का पता लगाने में, यानी माइकोप्लाज्मा द्वारा निमोनिया डिजीज होती। हैजा का जो रोगाणु या जीवाणु होता है वाइब्रियो कॉलरी, इसकी खोज की थी रॉबर्ट कोच ने। और रॉबर्ट कोच ने ही टीबी के भी बैक्टीरिया माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस की भी खोज की थी। पोलियो वैक्सीन की खोज किसने की थी? जोनास ई साल्क द्वारा पोलियो की वैक्सीन की खोज की गई थी। लेकिन अगर वही बात या आप क्वेश्चन इस तरह से आ जाए कि ओरल पोलियो वैक्सीन यानी ऐसी जो जो मुंह से दी जाने वाली वैक्सीन होती है पोलियो की, उसका विकास किसके द्वारा किया गया था? तो अल्बर्ट सॉबिन द्वारा ओरल पोलियो वैक्सीन का विकास या खोज की गई थी। ज्ञात सबसे छोटे प्रोकैरियोटिक जीव कौन से होते हैं? तो अभी मैंने माइकोप्लाज्मा को ऊपर जिक्र किया, लेकिन माइकोप्लाज्मा जो है सेकेंड नंबर पे आता है, कहीं कहीं आपको बुक्स में वो फर्स्ट नंबर पे भी दिखेगा। तो वैसे जो है सबसे छोटा जीव अगर देखा जाए तो नैनो आर्कियम एक्टिवेंस होता है, जिस जो जिसकी जो है साइज ये लिखा हुआ है, और माइकोप्लाज्मा सेकेंड नंबर पे होता है माइकोप्लाज्मा जेनेटाइलम। तो जो है जिस प्रकार से आपके क्वेश्चन में विकल्प हो उस तरह से आप इसका आंसर दीजिएगा। पैरा अमीनो सैलिसिलिक एसिड, जिसको पीएएस या पास भी कहते हैं, ये औषधि किसके उपचार में प्रयोग होती है? तो ये टीबी के उपचार में यानी क्षय रोग के उपचार में इस औषधि का प्रयोग होता है। कृत्रिम वर्षा आर्टिफिशियल रेन, जिसको मेघ बीजन भी कहते हैं, इसके लिए कौन-कौन से जो है एजेंट्स यानी जो है केमिकल एजेंट्स प्रयोग होते हैं? तो सिल्वर आयोडाइड जिसको एजीआई कहते हैं, फॉर्मूला जिसका होता है सोडियम क्लोराइड और शुष्क बर्फ या ठोस CO2, ये सभी जो है कृत्रिम वर्षा और मेघ बीजन के लिए प्रयोग होते हैं। अब सुमेलन करना है हमको। स्मॉग, स्मॉग जो है ये किससे मिलकर बनता है? तो ये ओजोन और पैन, पैन को फुल फॉर्म क्या होता है? पराक्सी एसिटिल नाइट्रेट। तो ओजोन और पैन से मिलकर स्मॉग की रचना होती है। एस्पिरिन आप जानते हैं एक दर्द निवारक दवा होती है, तो इसका जो है जो केमिकल कंपाउंड एक्चुअल में क्या होता है? एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड, ये एस्पिरिन में पाया जाता है। गैमेक्सिन जो कीटनाशक खरपतवार नाशक होता है, ये क्या होता है? ये बेंजीन हेक्साक्लोराइड होता है। मार्स गैस हम किसे कहते हैं? सी एच फोर यानी मीथेन गैस को हम लोग मार्स गैस के भी नाम से जानते हैं। मार्स मतलब क्या होता है? दलदल, क्योंकि ये दलदल से निकलने वाली गैस होती है, दलदली स्थानों से, इसलिए इसको मार्स गैस के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेयान जो रेफ्रिजरेशन में प्रयोग होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमीथेन। तो ये फ्रेयान का सुमेलन हो गया। अब आगे भी सुमेलन ही करना है। आतिशबाजी में जो हरा रंग होता है उस किस केमिकल के कारण होता है? बेरियम क्लोराइड की वजह से होता है। सेफ्टी माचिस जो हम लोग घर में यूज करते हैं, माचिस मैच बॉक्स में, उसके जो टिप होती है उसके शीर्ष पर क्या लगा रहता है? रेड फास्फोरस लगा रहता है। फिनॉल को का जो है केमिकल नाम क्या है? कार्बोलिक एसिड है। C six H five O H से इसको डिनोट करते हैं। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या होता है? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहते हैं। वॉशिंग सोडा सोडियम कार्बोनेट होता है, N O two C O three. Baking soda sodium bicarbonate होता है, N A H C O three, chilli सोरा या जिसको हम लोग चिली सॉल्ट पीटर के नाम से भी जानते हैं, ये सोडियम नाइट्रेट होता है यानी एन ए एन ओ थ्री। और फिलोसफर वूल, इसको जो है यसद पुष्प कहते हैं शुद्ध हिंदी में, तो ये जिंक ऑक्साइड जो है जेड एन ओ होता है। पुरानी जो ऑयल पेंटिंग्स होती हैं जिनको तैल चित्र कहते हैं, इस ये काली पड़ती जाती हैं समय के साथ, तो इनके काली पड़ने का कारण क्या है? लेड फास्फाइड की, less, lead sulphide, sorry, lead sulphide की वजह से इनमें कालापन आता जाता है। और अगर ऑयल पेंटिंग्स को के रंगों को पुनः उभारा जाना है तो उसमें एच टू ओ टू का हाइड्रोजन, हाइड्रोजन पेरोक्साइड का प्रयोग किया जाएगा। अब लौह के लोहे के विभिन्न अयस्क होते हैं, उनमें जो है लोहे की मात्रा क्या है इस, इसका हमको देखना है। तो हेमाटाइट जिसको F E two O three से डिनोट करते हैं, इसमें सत्तर परसेंट लोहा पाया जाता है। मैग्नेटाइट में जिसको, जिसका फार्मूला F E three O four है, इसमें बहत्तर परसेंट यानी सर्वाधिक लौह अयस्क मैग्नेसाइट में पाया जाता है। तो यही पॉइंट आपको विशेषकर ध्यान रखना है। इसके अलावा लिमोनाइट में 50 से छियासठ परसेंट जो है लोहे की मात्रा या आयरन की मात्रा होती है। और सिड्राइट जो अयस्क है F E C O three, इसमें 48 परसेंट होती है, यानी सबसे कम होती है सिड्राइट में और सबसे ज़्यादा होती है मैग्नेटाइट में। तो ये दो फैक्ट जरूर याद रखिएगा, सबसे कम सबसे ज़्यादा करके ही पूछा जा सकता है। अब कुछ आविष्कार हैं साइंटिफिक, उनके आविष्कारक कौन से हैं? तो सूक्ष्मदर्शी सभी लोग आप लोग जानते हैं, जैकेरियस जॉनसन द्वारा खोजा गया था, बनाया गया था। फोटान की खोज अल्बर्ट आइंस्टीन ने की थी। कालमापी या क्रोनोमीटर जॉन हैरिसन ने इसकी खोज की थी। पारे वाला जो थर्मामीटर होता है इसकी खोज की थी डैनियल गैब्रियल फॉरेनहाइट, जिनके नाम पर ही जो है फॉरेनहाइट जो है टेम्परेचर का मापन रखा गया। लेज़र यानी पहली बार जो है एक्टिव लेजर की खोज जो है सक्रिय लेजर की खोज थियोडोर मैमन द्वारा की गई थी। अब सुमेलन करना है, अगर एसी यानी अल्टरनेटिंग करंट की जो है वोल्टता में वृद्धि की जानी है तो कौन सी युक्ति यूज होगी? ट्रांसफार्मर। एसी को डीसी में बदलना है तो रेक्टिफायर का यूज करेंगे। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? कूलाम्ब होता है। और विद्युत शक्ति का जो है मात्रक क्या होता है? वाट, जिसको हम जूल पर सेकंड भी बोल सकते हैं। नियत चाल से अगर कोई पिंड गति कर रहा है तो उसकी दूरी और समय का ग्राफ किस तरह का होगा, कैसे उसको डिनोट करेंगे? वो सरल रेखीय ग्राफ होगा, दूरी और समय का ग्राफ। किसी सिग्नल के तरंग रूप का अगर अध्ययन करना है यानी इसके वेव प्रॉपर्टीज का अध्ययन करना है तो हमको क्या यूज करना होगा? ऑसिलोस्कोप यंत्र द्वारा उसके हम तरंग का अध्ययन कर सकते हैं। कांच में बैंगनी रंग के प्रकाश की चाल कैसी होगी? न्यूनतम होगी।
और अगर किसकी अधिकतम होगी? रेड कलर की। जहां पर बैगनी न्यूनतम हो वहां पर रेड अधिकतम होगा। ये हमेशा एक फंडे की तरह याद रख लीजिए कि अगर हम बात करें अपवर्तनांक अधिकतम है बैगनी रंग का, तो सबसे कम अपवर्तनांक किसका हो जाएगा? रेड कलर का। अगर बैगनी रंग के प्रकाश की चाल न्यूनतम है कांच में तो सबसे ज़्यादा किसकी हो जाएगी? अधिकतम रेड कलर की हो जाएगी, क्योंकि आपने देखा होगा विबग्योर में जो स्पेक्ट्रम होता है तो वायलेट एक एंड पे, रेड एक एंड पे होता है। तो जो प्रॉपर्टी जिसमें सबसे कम होती हैं वो रेड में सबसे ज़्यादा होंगी, और जो रेड में सबसे कम होंगी प्रॉपर्टीज वो जो है बैगनी रंग में यानी वायलेट रंग के जो है प्रकाश में सबसे ज़्यादा होंगी। ब्यूफोर्ट स्केल से क्या मापा जाता है? ब्यूफोर्ट स्केल से हवा की गति मापी जाती है। वर्षा मापी यानी रेनगे, वर्षा मापी जो यंत्र होता है उसके, उसका नाम क्या होता है? हाइटोमीटर कहते हैं उसको। मोंगला पत्तन या मोंगला बंदरगाह किस देश में स्थित है? बांग्लादेश में स्थित है। किसी हिमानीकृत उच्च भूमि के सागरी जल के नीचे अंशतः धंस जाने से बनने वाला जो तट होता है उसको किस नाम से जानते हैं? उसको फ्योर्ड तट कहते हैं, जिसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है नॉर्वे का तट। नॉर्वे का तट फ्योर्ड तट का उदाहरण है, क्योंकि ये एक हिमानीकृत उच्च भूमि के सागरी जल में धंस जाने से या अंशतः धंस जाने से बनता है। किसी झील की तली में सबसे नीचे जो अवरुद्ध जल होता है, रुका हुआ जल होता है, उसको हिंदी में अधासर कहते हैं और इंग्लिश में हाइपोलिम्नियन के नाम से जानते हैं। समुद्र अथवा झील की तलहटी में पाए जाने वाले जंतु और पौधों को किस नाम से जानते हैं? बेंथोस नाम से जानते हैं। महासागर की जो परपटी होती है, यानी सबसे जो उसका जो सबसे निचला हिस्सा होता है महासागर का, जो मेंटल का पार्ट माना जाता है पृथ्वी की विभिन्न परतों में, ये परपटी, महासागरी परपटी किससे निर्मित होती है? सिलिका और मैग्नीशियम से प्रमुखता निर्मित होती है। शीतकाल में यानी जाड़े के दिनों में सबसे ज़्यादा वर्षा किस क्षेत्र में होती है? भूमध्य सागरी क्षेत्रों में होती है। ये भूमध्य सागरी क्षेत्रों की एक अति विशिष्ट जो है लक्षण है। वर्षा के लिए कौन सा बादल उत्तरदायी होता है? तो उसको क्यूमुलोनिम्बस कहते हैं, यानी इसको हिंदी में कपासी वर्गी वर्षी मेघ के नाम से जानते हैं। विश्व का सबसे बड़ा खनन पत्तन, यानी ऐसा पत्तन जहां सबसे ज़्यादा खनन होता हो, वो है हेडलैंड, जो कि ऑस्ट्रेलिया का एक पत्तन है। अगर मिट्टी में कैल्शियम प्रचुर मात्रा में या अधिक मात्रा में पाई जा रही है तो उसको पेडकल मृदा कहते हैं, और एल्युमिनियम और आयरन ऑक्साइड अगर प्रचुर मात्रा में पाई जा रही है तो उसको पेडल्फर मृदा के नाम से जानते हैं। भूकंप केंद्र यानी जिसको ईपी सेंटर कहते हैं, जहां से भूकंप की उत्पत्ति होती है, उसके जो ठीक नीचे का बिंदु होता है उसको फोकस या हाइपोसेंटर नाम से जानते हैं। एक्चुअल में वो एग्जैक्ट पॉइंट हाइपोसेंटर ही होता है जहां से भूकंप जो है की उत्पत्ति हुई होती है। चंदन के पेड़ किस प्रकार के वनों में पाए जाएंगे? उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों में चंदन के पेड़ पाए जाएंगे। मेघालय सॉरी मेलघाट टाइगर रिजर्व कहाँ पर स्थित है? ये महाराष्ट्र में है। Great Himalayan national park Himachal Pradesh में स्थित है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। और केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? राजस्थान में है। प्रायद्वीपीय भारत की उच्चतम चोटी कौन सी है? अनाईमुडी है, जिसकी जो है लंबाई छब ऊंचाई सॉरी छब्बीस सौ पंचानवे मीटर होती है। और अनाईमुडी के बारे में अगर ये पूछा जाए किस पहाड़ी में है, तो ये अन्ना मलाई पहाड़ी की उच्चतम शिखर है, जो कि नीलगिरी श्रेणी के अंतर्गत आता है। दूसरे नंबर की प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दुद्दा बेटा, जो नीलगिरी पहाड़ी की चोटी है और छब्बीस सौ सैंतीस इसकी ऊंचाई है। और अगर ये दोनों ही पूछा जाए कि या अनाईमुडी या दुद्दा बेटा के बारे में किस किस पर्वत श्रेणी में आते हैं, तो नीलगिरी श्रेणी या इसको कॉमनली जो है सह्याद्री श्रेणी में भी इसको रखा जाता है। अब विभिन्न पत्तन और उनके राज्य कौन से हैं, तो भटकल बंदरगाह या भटकल पत्तन कर्नाटका में है, एलेप्पी केरल में है, काकीनाडा आंध्र प्रदेश में है, तूतीकोरिन ये तमिलनाडु में है। चीन की राष्ट्रीय संसद को हम क्या कहते हैं? नेशनल पीपुल्स कांग्रेस के नाम से जानते हैं। नौकरशाही या ब्यूरोक्रेसी, इस सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? मैक्स वेबर थे। पुडुचेरी की शासकीय भाषा क्या है? तमिल। UPSSSC यानी लोक सेवा आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? छः वर्ष या पैंसठ वर्ष आयु, जो पहले हो वो कार्यकाल होता है उनका। UPSSSC का जो प्राविधान है वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 315 में दिया हुआ है और इनके सदस्यों के कार्यकाल के बारे में अनुच्छेद 316 में वर्णन किया गया है। डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार भारतीय संविधान के अंतर्गत सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी कौन होगा? मतलब जब संविधान बन रहा था तो उन्होंने चर्चा में बताया था कि भारतीय संविधान में सीएजी यानी लेखा महानियंत्रक परीक्षक जो होगा वो भारतीय संविधान का सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी होगा, क्योंकि जो सरकारी व्यय है, लोक निधि है, उसका उसको रक्षक माना था उन्होंने। वित्तीय आपातकाल जिसका वर्णन अनुच्छेद 360 के अंतर्गत है, तो वित्तीय आपातकाल अधिकतम कितनी अवधि के लिए लागू किया जा सकता है? तो ये अनिश्चित काल के लिए लागू किया जा सकता है, संसद का अनुमोदन से इसके लिए कोई समय सीमा नहीं निर्धारित की गई है।
गांधी जी ने जो सर्वोदय की अवधारणा प्रस्तुत की थी वो कहाँ से ग्रहण की थी? तो रस्किन बॉन्ड की पुस्तक अनटू द लास्ट, इससे गांधी जी बहुत प्रभावित थे और सर्वोदय की अवधारणा यहीं से उन्होंने प्रतिपादित की थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वह अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव स्वीकार किया गया था, तो लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस का, जिसमें पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी और उसका प्रस्ताव स्वीकार किया गया था। शांतिपूर्ण प्रतिरोध, जिसे बाद में सत्याग्रह टर्म दिया गया, इस सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? अरविंद घोष द्वारा किया गया था। वेल्लोर विद्रोह का सुमेलन करना है, 1806 से में है हुआ था। संथाल विद्रोह 1855, मुंडा विद्रोह 1899। फिर भारतीय सुधार संघ, जिसकी स्थापना 1870 में हुई थी, इसके संस्थापक थे केशव चंद्र सेन। शिवाजी के राज्य की राजधानी क्या थी? रायगढ़, यहीं पर उनका राज्याभिषेक हुआ था। तो दोस्तों आज के जो है लेक्चर में इतना ही, काफ़ी कुछ डिस्कशन हुआ और 75 क्वेश्चन तो केवल नाम से कि 75 क्वेश्चन है, लेकिन जो है मैं इतना मटेरियल डाल देता हूँ कि लगभग दुगना जो है फैक्ट्स हो जाता है। तो इसको तैयार करना भी है आपको, तो इसको देखते रहिए, नोट करिए और कम से कम एक बार ज़रूर इसको रिपीट किया करिए, क्योंकि अगर आप देखते हुए सुनते रहेंगे आराम से तो क्वेश्चन जो है ऐसे ही आपको याद हो जाएंगे और एग्ज़ाम में इन, इनसे अगर कोई क्वेश्चन आता है डायरेक्टली इनडायरेक्टली तो आपको याद आ जाएगा कि कौन सा विकल्प सही है। और कोई फैक्ट ऐसा लगता है आपको कि जो आपको बिल्कुल अछूता हो, नहीं पढ़ा हुआ हो, तो आपके लिए एक अलर्ट सिग्नल भी है ये कि आप उस टॉपिक को ज़रूर पढ़ लीजिए जिसके बारे में आप ज़्यादा जानकारी नहीं रखते हैं, क्योंकि मेरा जो है जो क्वेश्चन में वेरिएशन रखने का मकसद यही होता है कि मुझे पता है कि ये सारे क्वेश्चन जो है ज़रूरी नहीं कि इस तरह के क्वेश्चन आए, लेकिन इनसे संबंधी, इनसे आसपास, इन टॉपिक्स से उठ के क्वेश्चन आ सकते हैं। तो मेरा जो है काम है कि आपको एक मार्गदर्शन देना, एक जो है हिंट देना कि ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं एग्ज़ाम के लिए और इनकी आप तैयारी कर लीजिए अगर आपकी तैयारी ना हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।